हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल Modest Maths में। फ्रेंड्स, आज ये class from home का पार्ट सेवन है। जी हाँ फ्रेंड्स, आज ये सातवां क्लास है। इसमें आपको एक प्रश्न बताया जाता है और एक प्रश्न आपको खुद से करना होता है। सही प्रश्न फ्रेंड्स आपको बहुत ही आसान तरीके से बताया जाता है और उसी प्रकार से जो है सही प्रश्न आप आसान तरीके से बना भी सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, शुरू करते हैं हम लोग आज के इस वीडियो को। एक किसान दो किलो आम एक सौ साठ रुपये में बेचता है तो उसे बीस प्रतिशत की हानि होती है। वह इसे कितने रुपए में बेचे कि उसे चालीस प्रतिशत का लाभ हो जाए। तो देखिए फ्रेंड्स, क्वेश्चन कोई भी हो, Maths का हो या रीजनिंग का हो, क्वेश्चन को पहले एक बार पढ़ लीजिए, दो बार पढ़ लीजिए, अच्छा से समझ लीजिए पूछ क्या रहा है हमसे। तो देखिए क्वेश्चन में ऐसा पूछ रहा है हमसे कि एक सौ साठ रुपये में बेचता है तो उसे बीस प्रतिशत की हानि होती है। बीस प्रतिशत की हानि, तो हानि पता है फ्रेंड्स कि हम लोग को हानि जो होता है वो सौ में माइनस होता है। इसका मतलब क्या है कि जो एक सौ साठ रुपया है, एक सौ साठ रुपया ये हम लोगों के लिए कितना है अभी, तो अस्सी प्रतिशत है। अब क्या पूछा है हम लोगों से, तो चालीस प्रतिशत का लाभ। तो लाभ कब होगा, जब हम लोग सौ से ज़्यादा में बेचेंगे तब। सौ प्रतिशत से हम लोगों को कितना ज़्यादा बेचना होगा, तो चालीस प्रतिशत, मतलब कि बेचना होगा एक सौ चालीस प्रतिशत में। तो हम लोग यहाँ पे डायरेक्टली सौ ना लिख कर क्या लिखेंगे, एक सौ चालीस, जितना चाहिए हम लोगों को। देखिए अस्सी से ये कट जाएगा डायरेक्टली कितने बार में, दो बार में। तो इंटू कर देंगे जब इसको तो कितना आ जाएगा, तो चौदह दूनी होता है अट्ठाईस। इसका मतलब कि दो सौ अस्सी रुपये इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी। उम्मीद करता हूँ फ्रेंड्स आप लोगों को ये क्वेश्चन बिल्कुल अच्छी तरह समझ में आया होगा, कहीं कोई परेशानी या दिक्कत नहीं हुई होगी। चलिए सेम पैटर्न का और सेम फॉर्मेट का ये क्वेश्चन है फ्रेंड्स आप लोगों के लिए। इस क्वेश्चन को आप लोग वीडियो को पॉज करके बनाएं और इसका सही आंसर जो है हमारे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके अवश्य दें फ्रेंड्स। 400 मीटर लंबी रेल बहत्तर किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से 600 मीटर लंबे पुल को कितने समय में पार कर जाएगी। तो देखिए इस क्वेश्चन को ही पहले अच्छे से पढ़ के और समझ लीजिए पूछ क्या रहा है, कितने समय में पार करेगी। हम लोग को समय पूछा है तो सबसे पहले ये देखना है कि समय बराबर फार्मूला क्या होता है। तो टाइम बराबर जो है, समय बराबर जो है फार्मूला होता है दूरी बटा चाल, डिस्टेंस बाय स्पीड। तो दूरी कैसे निकलेगा, याद रखना है कि ट्रेन के साथ, रेल के लंबाई के साथ किसी भी चीज़ का जो लंबाई होता है, चाहे वो पुल हो, प्लेटफॉर्म हो, सुरंग हो, वो प्लस हो जाता है। तो हम लोग के लिए जो दूरी है कितना हो जाएगा, चार सौ और प्लस छः सौ, मतलब दूरी जो है एक हज़ार हो जाएगा। तो दूरी जो है एक हज़ार और चाल जो है देखिए बहत्तर जो है ये किलोमीटर में है, तो इसे हम लोग बदल लेंगे मीटर प्रति सेकंड में पाँच बटा अठारह से इंटू करके, अठारह से देखिए कट जाएगा ये चार बार में, पाँच को चार से इंटू कर देंगे तो हो जाएगा बीस मीटर प्रति सेकंड, ये भी मीटर में है। तो अब क्या कर देना है हम लोग को, समय निकाल देना है। तो हम लोग को दूरी और चाल पता चल गया है, तो एक हज़ार और बटे में कितना, बीस, बीस से काट देते हैं इसको तो पाँच और जीरो, मतलब कि पचास सेकेंड। पचास सेकेंड देखिए किस ऑप्शन में है, तो ऑप्शन नंबर डी। उम्मीद करता हूँ फ्रेंड्स ये क्वेश्चन भी आप लोगों को बिल्कुल अच्छी तरह समझ में आया होगा, कहीं कोई परेशानी या दिक्कत नहीं हुई होगी। चलिए फ्रेंड्स सेम क्वेश्चन है आप लोगों के लिए, अब सेम फॉर्मेट का इस क्वेश्चन को बनाइए, वीडियो को पॉज करके और इसका सही आंसर हमारे कमेंट बॉक्स में दीजिए। एक चौदह सेंटीमीटर भुजा वाले वर्ग के अंतर्गत बनने वाले वृत्त का क्षेत्रफल क्या होगा? देखिए क्वेश्चन क्या बोल रहा है कि एक चौदह सेंटीमीटर भुजा वाला वर्ग है, उसके अंतर्गत, अंतर्गत मतलब कि उसके अंदर बनने वाला जो वृत्त होगा उस वृत्त का क्षेत्रफल पूछ रहा है हम लोगों से। तो देखिए कैसा होगा, पहले एक फिगर बना के हम लोग देख लेते हैं। मान लिया जाए कि ऐसा एक वर्ग है, एक वर्ग है, इसके अंदर एक वृत्त है, ये चारों तरफ सटा हुआ होगा, फिगर थोड़ा सा देख लीजिएगा। तो इसके अंदर जो वृत्त के अंदर जो सॉरी वर्ग के अंदर जो वृत्त है, अब इसका भुजा कितना है, चौदह सेंटीमीटर का, ये चौदह, ये चौदह, सभी चौदह चौदह होगा। तो यहाँ से यहाँ तक जो है ये भी तो चौदह का ही होगा, मतलब कि इस वृत्त का जो है व्यास डी जो है, डी जो है वो चौदह हो जाएगा। तो आर जो है हम लोग को, हम लोग को तो आर का जरूरत होता है, तो आर हो जाएगा चौदह बटा दो मतलब कि सात। अब जब आर मिल गया तो वृत्त का क्षेत्रफल निकाल सकते हैं हम लोग। अब तो वृत्त का क्षेत्रफल, वृत्त का क्षेत्रफल का फॉर्मूला क्या होता है, तो पाई आर स्क्वायर. अब हम लोग बैठा देंगे यहाँ पे, देखिए पाई होता है बाईस बटा सात, आर मिला है सात इंटू सात, एक सात एक सात काट देते हैं, बाईस को सात से इंटू करेंगे तो आएगा एक सौ चौवन। तो देखिए एक सौ चौवन ऑप्शन नंबर सी में है। तो उम्मीद करता हूँ फ्रेंड्स ये क्वेश्चन भी आप लोग को बिल्कुल अच्छी तरह से समझ में आ गई होगी, कहीं कोई परेशानी या दिक्कत नहीं हुई होगी। फ्रेंड्स फ्रेंड्स क्वेश्चन अच्छे लग रहे हैं, समझ में आ रहे हैं तो वीडियो को जल्दी से लाइक कर दें, अपने अधिक से अधिक स्टडी ग्रुप में दोस्तों में शेयर करें। और हाँ, अगर आप इस चैनल में नए स्टूडेंट हैं तो अभी तुरंत हमसे जुड़े इसी प्रकार के इंपॉर्टेंट वीडियो देखने के लिए और पाने के लिए बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें फ्रेंड्स।
चलिए ये सेम पैटर्न का क्वेश्चन है अब आप लोगों के लिए। इस क्वेश्चन को भी वीडियो को पाउच करके बनाएं और इसका सही आंसर कमेंट बॉक्स में कमेंट करके दें। देखिए मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, ये एग्जाम में बहुत बार पूछा गया है। एक व्यक्ति को 160 रुपये में 90 पेन बेचने से 20% की हानि हुई, तो छियानवे रुपये में कितने पेन बेचे जाए कि 20% का लाभ हो जाए। देखिए बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन एग्जाम में रिपीटेड क्वेश्चन है। तो देखिए इसे एकदम बहुत ही आसान तरीके और बहुत ही Short trick से मैं आप लोगों को बताऊंगा। करना क्या है, ऊपर में आपको रखना है रुपए को, ध्यान देना है ऊपर में रुपए को रखना है। तो 160 रुपये में कितना पेन बेचा था, 90 पेन, 90, और इंटू में क्या हुआ उसे 20% का हानि, हानि हो गया मतलब कि कितना प्रतिशत में बेचा वो, 80, और बराबर में फिर से ऊपर में रुपए रखना है, ऊपर में रुपए रखना है और नीचे में अब देखिए छियानवे रुपये में कितना पेन बेचे, मान लिया जाए कि एक पेन बेचता है वो, तो उसको 20% का लाभ, लाभ हो रहा है मतलब कि 100 में जुट जाएगा, तो 120। बस ये फॉर्मेट है, काट के एक्स का वैल्यू निकाल देना है। देखिए तो काटते हैं हम लोग, 80 से काटेंगे इसको, ये दो बार में कट जाएगा। यहाँ पे काटते हैं हम लोग, यहाँ पे 30 से काटते हैं चार बार में, 30 से काटते हैं यहाँ पे तीन बार में। ठीक है फ्रेंड्स, दो से काट देते हैं इसको हम लोग, यहाँ पे छियानवे है तो ये कट जाएगा 48। फिर चार से काट देते हैं इसको हम लोग यहाँ पे बारह बार में। अब क्रॉस इंटू हो जाएगा, देखिए बारह और तीन, तो x बराबर कितना आएगा, x बराबर आएगा छत्तीस। छत्तीस देखिए किस ऑप्शन में है, ऑप्शन नंबर बी, मतलब छत्तीस पेन बेचना होगा उसको छियानवे रुपये में, बीस प्रतिशत का लाभ कमाने के लिए। उम्मीद करता हूँ फ्रेंड्स ये क्वेश्चन भी आप लोगों को बिल्कुल अच्छी तरह समझ में आया होगा। फ्रेंड्स ये ट्रिक कैसा लगा आप लोग को, इसके लिए भी ज़रूर कमेंट करें। देखिए सेम पैटर्न का अब ये क्वेश्चन है जिसे आप लोगों को करना है और इसका सही आंसर आप लोगों को कमेंट बॉक्स में कमेंट करके देना है। देखिए ये भी फ्रेंड्स मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एग्जाम में रिपीटेड क्वेश्चन है, SSC GD का क्वेश्चन है ये। एक व्यापारी अंकित मूल्य पर दस प्रतिशत की छूट देता है, अभी भी उसे लागत मूल्य पर सत्रह प्रतिशत का लाभ होता है। यदि वह अंकित मूल्य पर बेचता तो लाभ का प्रतिशत क्या होता। ठीक है, क्वेश्चन देखिए ऐसा बोल रहा है कि कोई अंकित मूल्य पर दस प्रतिशत का छूट देता है, तो अंकित मूल्य जो है, चलिए यहाँ पे अंकित मूल्य, अंकित मूल्य मान लिया जाए कि सौ रुपये था, और छूट जो है कितना था, छूट जो है वो दस प्रतिशत था, छूट दस प्रतिशत का था। तो क्या बोलता है कि जब वो बेचता है तो बेचता है मतलब कि एसपी बेच रहा होगा कितना में, नब्बे में। तो ये नब्बे रुपये में बेच रहा है तो भी इसको क्या होता है कि सत्रह प्रतिशत का लाभ होता है। सत्रह प्रतिशत का लाभ, इसका मतलब कि ये कितना है, एक सौ सत्रह प्रतिशत है, एक सौ सत्रह प्रतिशत है। तो अब देखिए इसको अगर कट सकता है तो काट लेते हैं हम लोग। तो देखिए ये कटता है, नौ से कटेगा ये दस बार में, जबकि नौ से ये कटेगा तेरह बार में। तो इसका मतलब ये हुआ कि दस रुपया जो है वो मतलब कि दस जो है तेरह प्रतिशत के बराबर है। तो बोला क्या है हम लोग को अब सामान को किस में बेचना है, अंकित मूल्य पर बेचना है। सामान को हम लोग को अंकित मूल्य पर बेचना है। तो अब जो है नया एसपी, न्यू एसपी, ध्यान दीजिएगा, न्यू एसपी जो है अब कितना हो जाएगा, नब्बे के बजाय हो जाएगा सौ। तो नब्बे के बजाय हो जाएगा अगर सौ, तो प्रॉफिट जो पहले एक सौ सत्रह था मतलब कि सत्रह था, तो दस जब ये बढ़ रहा है तो प्रॉफिट भी तेरह बढ़ जाएगा। तो प्रॉफिट अब कितना हो जाएगा, प्रॉफिट जो है, प्रॉफिट परसेंट, ध्यान दीजिएगा, प्रॉफिट परसेंट पहले सत्रह था और अब तेरह बढ़ जाएगा, मतलब कि अब हो जाएगा तीस प्रतिशत। तो ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था फ्रेंड्स ये। उम्मीद करता हूँ ये क्वेश्चन आप लोगों को बहुत ही अच्छी तरह से समझ में आ गया होगा, कहीं कोई परेशानी या दिक्कत नहीं हुई होगी फ्रेंड्स। फ्रेंड्स क्वेश्चन अगर अच्छा लगा, वीडियो पसंद आया तो जल्दी से लाइक, शेयर और कमेंट कर दें। सेम फॉर्मेट और पैटर्न का ये क्वेश्चन है आप लोगों के लिए। वीडियो को पॉज करके इसे बनाएं और इसका सही आंसर हमारे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके दें। इस वीडियो को देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत।